स्वागत है आपका आपके अपने चलना इस्टड़ी बिद मोटिवेशन में तो यूपी टेपलसी की तरब से बिग ब्रैकिंग निउज आयोक के दोरा नए नोटिस जारी जो बोला था वही हुआ तो चलिए दोस्तों देखते हैं आयोक के दोरा क्या नोटिस जारी हुआ है तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं दो सितंबर और आज ये नोटिस जारी हुआ है और ये नोटिस जारी हुआ है आई टिया इस्ट्रक्टर 2015-2027 की भरती तो देखी रहे हैं आप यहाँ प एक शॉट लिष्टिंग की कारवाही को परांत स्रिणी वार वीवरण सही साक्षातकार ही चिन्नित 49 अर्ष और अब वंधित रूप से अर्ष अभ्यार्थियों का नियूंतम प्रिशित कटाफ है वो यहाँ पर दिया गया है अब इनका जो साक्षातकार है जो इंटर्वीव चल रहे हैं इंटर्वीव चल रहे हैं तो इनका जो इंटर्वीव होना है वो कब होना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 23 सितंबर को इनका जो इंटर्वीव है वो होना है और सेकेंड पाली में प्रत्य अभ्यार्थियों का पहली पाली में होगा तो उसके बाद यहा आज बजे तक प्रत्यवदन दिया जा सकता है तो उसके उपरान थी आपको 23 सितंबर को साक्षातकार में सामिल किया जाएगा तो यह आपका जो आईटिया इंस्ट्रेक्टर 2015 में ड्राफ्ट मैं का जो साक्षातकार हैं उसकी तीथी आ चुकी है तो इससे पहले भी मैंने आपका ड्राफ्ट मैं का साक्षातकार जरूर होगा क्योंकि जो कम पद हैं उनके साक्षातकार पहले हो रहे हैं जिनमें आपका ड्राफ्ट मैं भी शामिल था तो मैं आपको दिखाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह आपके 569 पदों पर जो 28 सितंग शाथ 7, statistics तो इसमें जो पद थे, यहां पर आप देख सकते हैं, कि ये पद थे, जिसमें मैंने आपको बताया था, आपका कि feather, Turner, और साथ ही साथ आपका, जो आपका draft man है, आपका draft man, यहां पर आप देख सकते, draft man civil, इसके लिए भी मैंने बताया था, कि इन तीन में से, कोई एक साक्षातकार आपके हो सकता है तो आखिरकार draft man civil की जो साक्षातकार है उसकी डेट आ गई है इसी तरीके से आप की जो पहले कम पद हैं उनके साक्षातकार होंगे अब जैसे आपका यहाँ पर देख सकते हैं कि आपका draft man civil का आ गया है तो अब साक्षातकार बाद में होंगे तो इस तरीके से ITI इंस्ट्रक्टर 2015 में civil draft man के जो साक्षातकार है उसकी तिथी आ चुकी है तो यह महत्मूर जानकारी थी जो मुझे आप लोगों को साथ सेर करनी थी वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर लिजेगा अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबिस्क्राइब कर लिजेगा क्योंकि जो भी latest update होगी वो आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी तो चली दोस्तों फिर मिलते हैं आप से next वीडियो में जैहन्द